कैसे हैं आप सभी लोग? इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे आप लोग कैसे Groww App के अंदर अपनी म्यूचुअल फंड एसआईपी को Step Up कर सकते हैं। आप देखो म्यूचुअल फंड एसआईपी को Step Up करना क्या होता है, सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं। फिर हम लोग आगे यहाँ पर पूरा प्रोसेस जान लेंगे कि कैसे आप लोग Groww App के अंदर अपनी म्यूचुअल फंड एसआईपी को Step Up कर सकते हैं। अब देखो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करते हैं आखिर यहाँ पर Step Up एसआईपी करना होता क्या है, क्योंकि ये आपके लिए एक नया कॉन्सेप्ट है। तो देखो आपको यहाँ पर एक चीज पता होगी कि आपकी इनकम ये हर साल बढ़ रही है। देखो यहाँ पर हर साल आपकी इनकम बढ़ेगी, आप लोग सोचेंगे जितनी इनकम बढ़ रही है उतना हम लोग इन्वेस्टमेंट अमाउंट भी बढ़ाएं। Step Up एसआईपी के थ्रू आप लोग इसको ऑटोमेटिकली कर सकते हैं, मतलब आपको एक बार सेट कर देना है कि आपको हर साल यहाँ पर देखिए कितना यहाँ पर एसआईपी अमाउंट बढ़ाना है। उसमें यहाँ पर जो आप लोगों ने न्यू अमाउंट यहाँ पर ऐड किया है ना, जो Step Up एसआईपी में, वो आप लोग का ऐड होकर आ जाएगा। मतलब जो पुराना एसआईपी अमाउंट है जो आप लोगों ने यहाँ पर Step Up एसआईपी में जो अमाउंट डाला है ना, वो नेक्स्ट ईयर देखो यहाँ पर टोटल इंक्रीज हो जाएगा। यहाँ पर दोनों जुड़ के यहाँ पर आप लोगों का नेक्स्ट ईयर का एसआईपी बन जाएगा। अभी यहाँ पर देखो लाइव हम लोग जब यहाँ पर करेंगे ना Groww App के अंदर, तो आप लोग सीख जाएंगे आखिर ये क्या है, कैसे होगा। अभी मैं आप लोगों को सिर्फ बता रहा हूँ होता क्या है। जैसे कि आपकी इनकम यहाँ पर आज दस हजार है, अगले महीने अगले साल आपकी इनकम हो गई पंद्रह हजार। तो आप लोग यहाँ पर श्योर सोचेंगे कि यहाँ पर मैं इन्वेस्टमेंट अमाउंट भी बढ़ाऊं, तो आप लोग Step Up एसआईपी के थ्रू यही कर सकते हैं, आप लोग अपना इन्वेस्टमेंट अमाउंट ऑटोमेटिकली बढ़ा सकते हैं, आपको मैनुअली बढ़ाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर Groww App के अंदर चलते लाइव और यहाँ पर जान लेते हैं कि कैसे हम लोग यहाँ पर Groww App के अंदर एसआईपी अमाउंट की Step Up कर सकते हैं। यहाँ पे तो आप लोग क्या करो, अपने म्यूचुअल फंड डैशबोर्ड में आ जाओ। म्यूचुअल फंड डैशबोर्ड में आने के बाद यहाँ पर आने के बाद देखो आपका जो एसआईपी कंटिन्यू उसके ऊपर आप लोग क्लिक करो। अब यहाँ पर देखो जो भी आपका एसआईपी अमाउंट दिखाता है, यहाँ पर देखो जो भी आप लोग का नेक्स्ट ड्यू दिखाता है, इसके ऊपर आप लोग क्लिक करो। अब जैसे ही तुम लोग यहाँ पर क्लिक करोगे ना, तो यहाँ पर तुम आओगे सबसे ऊपर देखो तुम्हारा नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट डेट आएगा, एसआईपी आईडी, ये सारी चीजें आ रही है ना। तो यहाँ पे आप लोग क्या करो, ऐड Step Up के ऊपर यहाँ पर क्लिक करो। अब आप लोग देखो जैसे ही ऐड Step Up के ऊपर क्लिक करोगे आप ये वाले इंटरफेस पर आ जाओगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो करंट एसआईपी अमाउंट आप जैसे कि देख पाओगे, और नीचे यहाँ पर इंक्रीज बाय अमाउंट, मतलब देखो आप लोग यहाँ पर कितना अमाउंट से इंक्रीज करना है, यहाँ पर देखिए इसके बाद ये लिखा है। और फिर यहाँ पर आफ्टर एवरी, मतलब हर छः महीने में या फिर हर एक साल में। अब मानिए आप लोग हर छः महीने में यहाँ पर अमाउंट इंक्रीज करना चाहते हैं सौ रुपये, मैंने यहाँ पर सौ रुपये की एसआईपी करी है, तो नीचे यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है monthly SIP changes to two hundred rupees on March twenty March twenty twenty three. मतलब मार्च बीस दो हज़ार बीस को यहाँ पर छः महीने के बाद मेरी महीने की अभी एसआईपी है सौ रुपये, बस यहाँ बट यहाँ पर ये बीस मार्च के बाद यहाँ पर मेरी एसआईपी यहाँ पर दो सौ रुपये महीना हो जाएगी। यही मैं एक साल पर कर दूंगा। फिर यहाँ पर देखो बीस सितंबर दो हज़ार तेईस के बाद मेरी मंथली एसआईपी दो सौ रुपये की हो जाएगी पर मंथ। अभी फिलहाल में सौ रुपये की है, तो मैं यहाँ पर सौ रुपये से अमाउंट बढ़ा दूंगा और ये अमाउंट ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा क्योंकि मैंने इसको अभी सेट कर दिया है। तो आप लोग देखो कुछ इस प्रकार से एसआईपी को Step Up कर सकते हैं। अब देखिए आपके मन में सवाल होगा कि अब देखिए हम लोगों ने यहाँ पर एसआईपी को Step Up तो कर दिया, या फिर हम लोग यहाँ पर बाय चांस उसको पे नहीं कर पाए तो क्या करें। तो इसके लिए भी Groww App के अंदर एक ऑप्शन है, यहाँ पर देखो एडिट एसआईपी आप लोग क्लिक करोगे ना, तो यहाँ पर देखो एक ऑप्शन है स्किप इंस्टॉलमेंट का। आप लोग जो स्किप इंस्टॉलमेंट के ऊपर क्लिक करोगे ना, आप लोग फिर सिंपली कंफर्म करवाओगे ना, आपका जो एसआईपी है ना वो स्किप हो जाएगा एंड डन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप लोग कुछ इस प्रकार से यहाँ पर Groww App के अंदर एसआईपी को Step Up कर सकते हैं। एंड if आप लोग किसी मंथ की एसआईपी पे नहीं करना चाहते हैं, कोई प्रॉब्लम आ चुकी है आपके पास फाइनेंशियली यहाँ पर, या फिर कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है, तो आप लोग इस प्रकार से अपनी एसआईपी को स्किप भी कर सकते हैं। होप इस वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिली होगी, आप लोग जान गए होंगे Step Up एसआईपी क्या होता है और आप लोग म्यूचुअल फंड एसआईपी को Step Up कैसे कर सकते हो, और किसी मंथ की एसआईपी का पेमेंट नहीं भी है तो कैसे आप लोग उसको स्किप कर सकते हैं।